Hi everyone, welcome to Current Crunch. तो स्टार्ट करते हैं हमारा आज का टॉपिक। आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारा चैप्टर नंबर 7 पेपर बी का। ये हम कवर कर रहे हैं nitin sangwan सर की लेटेस्ट एडिशन से। किसी को अगर इसका पीडीएफ चाहिए तो उसको टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना होगा, जिसका लिंक उनको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ पे मैं चैप्टर वाइज पीडीएफ अपलोड करती हूँ। हमारे 6 चैप्टर्स कंप्लीट हो गए हैं पेपर बी के, तो 6 चैप्टर्स का पीडीएफ आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये कोर्स उनके लिए है जो यूपीएससी स्टेट पीएससी के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, ठीक है, जिनका ऑप्शनल sociology रहेगा, या आप यूजीसी नेट के लिए भी अगर प्रिपेयर कर रहे हैं तो भी ये वीडियोस आपके लिए बेनिफिशियल होंगे। फाइन, आपको मेरी चैनल पे डिफरेंट प्लेलिस्ट मिल जाएंगे। जो, अ, जेके एसएसबी के प्लेलिस्ट हैं वो स्टूडेंट्स इन वीडियोस को ना देखें। ये वीडियोस जो है specifically, uh, state civil services and आपके यूपीएससी के लिए हैं, ठीक है। तो इस, अ, प्लेलिस्ट में आगे आपको मैं sociology के रिलेटेड जो भी मटेरियल होगा, जैसे आपका इग्नू का रिलेवेंट मटेरियल आपके यूपीएससी एग्जाम के लिए, या हम पीवाईक्यूज वगैरह एंड विजन आईएएस के जो चेक्ड आंसर कॉपीज हैं टॉपर्स के, उन पे वीडियोस, तो ऐसा सब मटेरियल आपको आगे देखने को मिलेगा। तो अगर आप ये सब कुछ मिस नहीं करना चाह सक-, चाहते हैं, do like share and subscribe to this channel and comment section में बताएं आपको वीडियोस कैसे लग रहे हैं। आज हम डिस्कस करने वाले हैं system of kinship in India. इसका जो इंट्रोडक्शन है वो हमने ऑलरेडी पेपर ए में कंप्लीट किया हुआ है चैप्टर नंबर 9 में, जहाँ पे मैंने kinship system जो है आपको डिटेल में कहा था। तो कुछ चीज़ें यहाँ पे रिपीट हो जाएंगी एंड इसके कॉन्सेप्ट्स जो हैं वो, अ, ऑलमोस्ट हमारे काफ़ी हद तक काफ़ी परसेंटेज कवर हो गए हैं, ठीक है। तो जब हम kinship की बात करते हैं, kinship को हम दो वेज में ट्रेस करते हैं। Kinship पहले होता क्या है, आपके रिलेटिव्स, रिश्तेदार, शॉर्ट में उन्हीं को किन्स बोला जाता है आपके, ठीक है। अब वो रिश्तेदार बनते कैसे हैं, या बाय वर्च्यू ऑफ ब्लड कि वो आपके ब्लड रिलेटिव्स हैं, या बाय वर्च्यू ऑफ मैरिज। जब आप शादी करते हो तो आपके अलग कुछ एक रिलेशन बन जाते हैं, अलग आपका एक खानदान बन जाता है, आपके रिलेटिव्स बनते हैं, ठीक है, जो आपके वाइफ के रिलेटेड होंगे या हस्बैंड से रिलेटेड होंगे। एंड जो बाय ब्लड होते हैं, जो आपके खुद के अपने किन्स होते हैं, जो बचपन से आप जिनको देख रहे हो, ठीक है, जो आपके ब्लड रिलेटेड होते हैं। तो जो ब्लड रिलेटेड होते हैं उनको हम कंसनगुइन्स बोलते हैं उन किन्स को, और जो आपके मैरिज रिलेटेड होते हैं उनको हम एफीन्स बोलते हैं। तो ये एक बेसिक, अ, क्लासिफिकेशन है किन्स की, जो इधर बाय वर्च्यू ऑफ, अ, ब्लड आप देखते हो और बाय वर्च्यू ऑफ मैरिज, ठीक है। तो आगे चलते हैं। ये आपका थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन है इसमें। Kinship in india जो है इसकी ये इंपॉर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि किन-, इंडिया में आपको रीजनल वेरिएशन देखने को मिलेगी, ठीक है। हमारा कल्चर, रिलीजन काफ़ी, अगर आप थोड़े ही कुछ किलोमीटर्स दूर जाओ तो देखो आपको एक डिफरेंट, एंटायरली डिफरेंट कल्चर देखने को मिलेगा, एंटायरली डिफरेंट रिलीजन को देखने को मिलेगा, even with in a religion आपको डिफरेंट कल्चर्स देखने को मिलेंगे।
ठीक है। अब ये आपका इंडिया का नॉर्दर्न पार्ट है, आप नॉर्थ से साउथ में जाओ तो आपको kinship पैटर्न बिल्कुल ही अलग अलग मिलेगा। फिर नॉर्थ ईस्टर्न में अलग है, एंड देन यहाँ की ट्राइब्स हैं उनका अपना kinship पैटर्न चलता है, सेंट्रल इंडिया जो है उनका अपना kinship पैटर्न चलता है। तो इसीलिए हमारे लिए kinship पैटर्न समझना ज़रूरी है कि जैसे आपका एरिया चेंज होता है, आपका रीजन चेंज होता है और आपके किन kinship पैटर्न जो है वो भी चेंज होता रहता है, ठीक है। और जो किन्स है वो हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंडिया जो है मेनली आपकी रिलीजन ओरिएंटेड सोसाइटी है, कल्चर ओरिएंटेड सोसाइटी है, जिसमें किन्स काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। काफ़ी रिलीजियस फेस्टिवल्स होते हैं जो आपके किन्स के बगैर पूरे नहीं हो सकते। फॉर एग्जाम्पल किसी एक रिलीजियस फेस्टिवल में आपके मामू का होना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, या जैसे कन्यादान आपके पेरेंट्स करें उनका होना इंपॉर्टेंट है। मुस्लिम्स में अगर निकाह होता है तो उनका वली होना इंपॉर्टेंट है, ठीक है, गारंटर होना इंपॉर्टेंट है जो यूजुअली आपके रिलेटिव्स होते हैं। तो इसलिए यहाँ पे आपको जो रिलेटिव्स है वो एक इंटीग्रेटेड एस्पेक्ट है आपके इंडियन सोसाइटी का। फाइन, तो आगे देखते हैं हमें क्या पढ़ना है इसमें। Kinship system जो है it refers to a close knit social system of individuals, जिनको आप कैसे रिकग्नाइज करते हो, either by virtue of blood relationship, इनको कॉन्सेग्यूनिटी बोलते हैं, और by virtue of marital relationship जिसको हम एफिनिटी कहते हैं, या बाय अडॉप्शन, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमने ऑलरेडी पेपर ए में डिस्कस करी हैं, तो मोस्टली आपका यहाँ पे इन चीज़ों का रिविजन ही हो जाएगा। तो जो kinship एट्रीब्यूट्स हैं differ from society to society, वो हमें इस चैप्टर में देखना है। और वो काफ़ी प्रिंसिपल्स पे गवर्न है कि आपका पैटर्न कैसा होगा, लीनिएज क्या होगी आपकी, दैट मीन्स जो हम अपने एंसेस्टर्स ट्रेस करते हैं, हमारे नोन एंसेस्टर्स, ठीक है, वो आप अपने फादर साइड से ट्रेस करते हो या मदर साइड से ट्रेस करते हो। अगर फादर से करते हो तो पेट्री लीनिएज है, अगर मदर से करते हो तो मैट्री टाइप लीनिएज है। डिसेंट में आप क्या करते हो, किसी एक अननोन मिथिकल एंसेस्टर से, जैसे ऋषि से, कोई ऋषि मुनीज होते हैं, सेंट्स होते हैं, वहां से अपने माइथोलॉजिकल एंसेस्टर से खुद को अपनी जनरेशन ट्रेस करते हो। मैरिटल क्या एस्पेक्ट्स हैं आपकी, विलेज विलेज एक्सोगैमी है या कास्ट एंडोगैमी है, ये सारी चीज़ें हम इसमें देखेंगे दोबारा से, पेपर ए में ऑलरेडी हमने देखी है। तो ये सारी चीज़ें क्या बताती हैं आपका kinship पैटर्न क्या है इंडिया में, क्योंकि इंडिया इतनी डाइवर्स सोसाइटी है, कल्चरली इतनी डाइवर्स है, ठीक है, तो आपको काफ़ी ज़्यादा वेरिएशन इसमें देखने को मिलेंगी। लीनिएज एंड डिसेंट हमने ऑलरेडी पेपर ए में हमने देखा हुआ है, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है लीनिएज और kinship जो है वो उसी के अराउंड आपका जो सोशल स्ट्रक्चर है इंडियन सोसाइटी का, जो सोशल स्ट्रक्चर है kinship का, वो बना हुआ होता है, ठीक है। वो हमने पेपर ए में डिस्कस किया है in first part of this book. Significance इनका किसने स्टडी किया है, scholars like Coomaraswamy and G S Ghurye. तो ये सारे नाम आप याद रखोगे थ्रू कॉन्सेप्ट लाइक वंश। वंश इज नथिंग बट your lineage. कुल्ला होता है जहाँ पे आप नोन एंसेस्टर से ट्री ये करते हो, ट्रेस करते हो अपनी फैमिली को, या अननोन या आपका जो कॉमन मिथिकल एंसेस्टर होगा वहां से ट्रेस करोगे। वंश एक कंसेंगिनस होता है unilateral descent group, that mean जो आपके ब्लड से रिलेटेड हो, ठीक है, और यूनिलेटरल डिसेंट ग्रुप है दैट मीन्स एक साइड से आपका जो डिसेंट ट्रेस करते हो आप। Whose members trace themselves from a known and real common ancestor. तो इनका क्या होता है, एक नोन और रियल कॉमन एंसेस्टर होता है, ठीक।
कुला जो होता है refers to lineage where people identify their source of origin and even worship a commonly known mythical ancestor. ठीक है, कॉमनली नोन या मिथिकल एंसेस्टर भी हो सकता है। अगर कॉमनली नोन होगा तो यूजुअली पांच जनरेशंस पीछे भी हम कुल में जाते हैं, मोस्टली पांच जनरेशंस पीछे जाते हैं। गोत्र है आपका, इसमें भी आप एक मिथिकल फिगर से, मिथिकल एंसेस्टर से या रियल एंसेस्टर से खुद को ट्रेस कर सकते हो। अब गोत्र हम यूजुअली क्यों यूज करते हैं, ये हमारा मैरिज देखने के लिए हम गोत्र यूज कर सकते हैं, क्योंकि सेम गोत्र की मैरिज जो है वो प्रोहिबिटेड है हिंदुइज्म में। ठीक है, तो गोत्र हमें उसी लिए काफी जरूरी होता है निकालना कि आप शादी कर सकते हो वहां पे कि नहीं कर सकते हो। तो गोत्र जो बेसिकली है आपका वो एक एक्सोगेमस यूनिट है जो हमें function marriage marital ceremony perform कर सकते हैं हम दो लोगों के बीच में कि नहीं, उसके लिए काम आता है। For example all memory of Sangwan gotra जो है they are considered to be the descendants of man named Sangu. तो ये nitin sangwan सर ने शायद अपनी एग्जाम्पल लिखी हुई है। Like most parts of the world in India patrilineage जो होते हैं, पेट्रीलीनिएज जो होता है वो most dominant form of deciding lineage है। फादर साइड से आप अपनी लीनिएज ट्रेस कर रहे हो, सबसे ज्यादा डोमिनेंट जो है आपका यही पैटर्न ऑफ फैमिली है। लेकिन कई जगहों पे आपको मैट्रिलीनिएज भी देखने को मिलेगी इंडिया में, जैसे कुछ ट्राइब्स में वो मैट्रिलीनियल ट्राइब्स हैं। ठीक है, अगर आप मालाबार एरिया ऑफ केरला जाओगे वहां पे भी आपको मैट्रिलीनियल फैमिलीज मिलेंगी। उनके हाउस होल्ड यूनिट के लिए हम नाम यूज करते हैं थरवद, उनको थरवद फैमिली बोला जाता है। ठीक है, ये मलयालम वर्ड है जिसका मतलब होता है ancestral home. This system was practice by कौन कौन करते थे, नायर्स, अम्बलवासीज, नंबुदारी ब्राह्मण्स एंड कुछ क्रिश्चियंस भी ये प्रैक्टिस करते थे। जो descent and inheritance of property है इन दिस सिस्टम वो कहाँ से ट्रेस होती है, आपकी फीमेल से। ठीक है, और जो मेल होता है वो सिर्फ केयर टेकर होता है उसकी प्रॉपर्टी का। Another feature of this system is was polyandry. Past में पॉलीएंड्री क्या होता है, एक फीमेल होती है, मेनी मेल्स होते हैं। ठीक है, often women used to be the used to be married off early and her husbands used to just be just visiting husbands. तो ये फॉर्म भी जो है पास्ट में फॉलो होता था इन थरवद फैमिलीज में। ठीक है, तो जो मैट्रिलीनिएज है थरवद सिस्टम ऑफ केरला उसकी एग्जाम्पल है। देखो इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ लीनिएज कहीं भी प्रैक्टिस होती है, वो जो जीनियोलॉजिकल रिकॉर्ड्स होते हैं कि आपको कितना पीछे जाना है सारी जनरेशंस का, वो रिकॉर्ड रजिस्टर्स में मेंटेन होता है, जैसे हरिद्वार एंड घर घरगंगा में, तो वहां पे वो चीजें कौन करते हैं, आपके ब्राह्मणिकल प्रीस्ट जिनको लोकली पांडा बोलते हैं। ठीक है, तो यूजुअली वो कितना पीछे जाते हैं आपके twenty generations back. System of lineage in India जो है has been studied by various scholars in different manners. According to Ghurye उनने क्या कहा था, cutting across the caste line, जो गोत्र है बारिंग दिस कास्ट फैक्टर, गोत्र आपको हर कास्ट में देखने को मिलेगा, ये यूनिवर्सल है। ये सोर्स ऑफ यूनिफिकेशन भी है, डिवीजन भी है, क्योंकि आप गोत्र एक्सोगैमी प्रैक्टिस कर रहे हो तो सेम गोत्र वालों को आप शादी नहीं करने दे रहे हो तो उनको आप अलग रख रहे हो, एंड डिफरेंट गोत्रों को आप कंबाइन कर रहे हो क्योंकि उनमें आप मैरिटल अलायंस जो है वो परमिट कर रहे हो। कुमारस्वामी ने कहा जो रूल्स ऑफ मैरिज हैं they are greatly determined by the doctrine of kula and gotra. One is not suppose to marry five generation on mother sides and seven generation on father side. इसको हम बोलते हैं सपिंद एक्सोगैमी।
यहाँ पे सपिंदर एक्सोगैमी प्रैक्टिस होती है, दैट मीन्स 5 जनरेशन पीछे जाओ mother side and 7 generation पीछे जाओ फादर साइड, वहाँ आप शादी नहीं कर सकते हो। एंड कास्ट एंडोगैमी ये तो हमें पता ही है। टी एन मदान ने कश्मीरी पंडित्स की फैमिली स्टडी करी थी, उन्होंने कहा था द एंटायर कम्युनिटी जो है it's related to each other on the base of primary, secondary and tertiary kinship. अब प्राइमरी ये भी चीज़ें मैंने आपको इसमें बोली हैं पेपर ए में, यहाँ पे थोड़ा रिपीट करते हैं, आई होप आपको याद हो। प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी किन्स कौन से होते हैं। प्राइमरी आपके क्लोज जो होते हैं, जैसे आपके सिबलिंग्स हो गए, पेरेंट्स हो गए, हस्बैंड वाइफ, वो प्राइमरी है। ये यूजुअली कितने होते हैं, 8। एंड सेकेंडरी होते हैं आपके जो आपके प्राइमरी के प्राइमरी होते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपकी वाइफ आपकी प्राइमरी किन है। अब वाइफ की जब को जो प्राइमरी किन होगा वो आपका सेकेंडरी किन है। वाइफ की प्राइमरी किन कौन होगी, वाइफ के फादर, दैट मीन्स आपके ससुर जो है वो आपकी प्राइमरी किन के प्राइमरी किन है, तो वो आपके सेकेंडरी किन हुए। अब जो सेकेंडरी किन है उसका प्राइमरी किन आपका टर्शरी किन बनता है। अब यहाँ पे सेकेंडरी किन हमने कौन कहा था, आपके फादर इन लॉ। अब जो फादर इन लॉ है, फादर इन लॉ के आप मानो उनके फादर या उनके ब्रदर, जो आपके सेकेंडरी किन के प्राइमरी किन है वो आपके टर्शरी किन बन गए। तो आपकी वाइफ आपकी प्राइमरी किन है, आपकी वाइफ प्राइमरी किन के प्राइमरी किन उनके फादर आपके सेकेंडरी किन है, एंड आपके सेकेंडरी किन के प्राइमरी किन आपके टर्शरी किन है। आपके फादर आपके सेकेंडरी किन है और उनके ब्रदर जो हुए वो आपके टर्शरी किन हुए, क्योंकि वो आपके सेकेंडरी किन के प्राइमरी किन है। ठीक है, अब हम फेमिनिस्ट पर्सपेक्टिव भी देखते हैं इसमें। फेमिनिस्ट स्कॉलर्स लाइक उमा चक्रवर्ती, इन्होंने क्या किया था, लीनेज और डिसेंट को देखा था एज परपेचुएटिंग अनपेड लेबर। तो इन्होंने यही कहा था जो लीनेज एंड डिसेंट है इसमें वुमेन काफ़ी सबमिसिव होती है, उसकी अपनी कोई से नहीं होती है किसी भी चीज़ में। तो ये जो कॉन्सेप्ट है इंडिया में ये परपेचुएट करता है अनपेड लेबर, क्योंकि उनसे काम करवाया जाता है सारे घर का, उनको उसमें कोई जो है आप लेबर भी, अ, उनको कोई एक्नॉलेज नहीं करते हो। लेबर का दरअसल उनका भी कहने का यही मतलब है फेमिनिस्ट का, ये नहीं कि उनको पैसे दे दो, पर उनके काम, काम को एफर्ट, अ, लेस समझा जाता है, उसको एक्नॉलेज नहीं किया जाता है, क्योंकि जो स्टे एट होम फीमेल्स होती हैं, मॉम्स होती हैं, वाइफ्स होती हैं, तो ऐसा माना नहीं जाता कि वो भी कोई काम करती हैं। लेकिन to look after a house ये 24/7 जॉब है, to look after your kids ये एक 24/7 जॉब है जो यहाँ पे कंसिडर नहीं होता है sadly. Over the years lineage and descent systems जो है they have undergone many changes. ठीक है, अर्लियर क्या होता था, बड़ी-बड़ी फैमिलीज इकट्ठे रहती थी, सेम विलेज में रहते थे, प्रॉपर्टी भी साथ होती थी, खाते पीते साथ में थे। लेकिन आज जो लीनिएज एंड डिसेंट है they are adapting to the changes. Extended kinships have also diluted. अब उत-, रिश्तेदारी उतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रही जितनी पहले होती थी। इंटरकास्ट इंटर रिलीजन मैरिजेस भी परमिट की गई, इसके लिए वेरियस लॉज भी लाए गए। तो इससे क्या मिला आपको, फैमिली में, अ, सिस्टर kinship system में भी आपको चेंजेस देखने को मिली। अब हम टाइप ऑफ kinship systems देखते हैं in India. As mention earlier, जो kinship system है refer to a set of persons, वो रिकॉग्नाइज होते हैं एज रिलेटिव्स इधर बाय ब्लड, जिसको कंसेंगुइनिटी बोलते हैं, और वैसे किन्स को हम क्या बोलते हैं, कंसेंगुइन्स, और बाय वर्चू ऑफ मैरिज जिसको हम एफिनिटी बोलते हैं, और ऐसे किन्स को हम बोलते हैं एफीन्स।
ठीक। और एडॉप्शन भी एक तरीका है जिससे आप अपने kinship टाइज जो है उसको एक्सटेंड करते हो। तो कंसेंगुइनिटी एंड एफीन्स, अगर ये क्वेश्चन आता है एग्जाम में ऐसा कोई इसमें टाइप्स वगैरह कुछ मेंशन करनी हुई आपको, तो कंसेंगुइन और एफिनिटी सबको याद रहेगा, लेकिन थर्ड जो अडॉप्शन वाला है वो जरूरी याद रखना। तो यही जो आप एक्स्ट्रा चीजें अपने एग्जाम में लिखते हो वही आपको एक्स्ट्रा पॉइंट जो है वो स्कोर करवाती है। किन्स जो है they are broadly of two types, एक एफिनल होते हैं, कंसेंगुइनल होते हैं, जो मैंने अभी आपको बोला। एस सी दुबे जो है also talk of, of fictive kins, जो एक्चुअली में आपके नहीं होते, इमेजिनेटिव, इमेजिनेटिव किन्स। इंडिया में खासकर हम किसी को भैया, दीदी, ताऊ जी, अंकल, आंटी बोलते हैं, तो वो आपके फि-, फिक्टिव किन्स बनते हैं, ठीक है। ये एक कॉम्प्लेक्स सिस्टम होता है which Malinowski has referred to as kinship algebra. तो अगेन इंपॉर्टेंट कीवर्ड है, आप आंसर्स में यूज कर सकते हो। जो kinship system है उसको आप डिसेंट पे भी ये करते हो क्लासीफाई। जब हम डिसेंट क्राइटेरियन, अ, रेस्ट्रिक्ट करते हैं मेल्स ओनली, तो उनको किन्स को हम एग्नेटिक और पेट्रिनिलियन, पेट्रिलिनियल किन्स बोलते हैं, ठीक है। अब अगर हम डिसेंट को ट्रेस करेंगे थ्रू फीमेल लाइंस ओनली, तो उनको यूट्रीन और मेट्रिलिनियल किन्स बोलेंगे। अगर आप दोनों तरीकों से ट्रेस करते हो तो उनको बायलेटरल बोलेंगे। सपिंदर ग्रुप, ठीक, कुल्ला एंड गोत्र जो है are some of the kinship systems, ठीक है। तो सपिंदर ग्रुप कौन सा हुआ? फाइव मैरिजेस, फाइव जनरेशंस आपकी मदर साइड से एंड सेवन जनरेशंस आपके फादर साइड से, ठीक है। कुल्ला हो गया अगेन नोन और आपका रियल और मिथिकल एंसेस्टर। कुल्ला में यूजुअली हम अगर जनरेशन ट्रेस करेंगे तो फाइव करते हैं। गोत्र भी हम करते हैं अननोन और रियल एंसेस्टर के लिए, मिथिकल एंसेस्टर ये किसके लिए यूज होता है? आपके शादी के लिए। हमारे पास दूसरे किन्स भी आ जाते हैं, एक टर्म्स ऑफ एड्रेस होता है एंड टर्म्स ऑफ रेफरेंस होता है। टर्म्स ऑफ एड्रेस होता है जब आप डायरेक्टली किसी को एड्रेस करते हो, एंड टर्म्स ऑफ रेफरेंस होता है जब आप किसी बंदे से किसी और को रेफर करते हो। फॉर एग्जाम्पल आपको अपने नानू, नानू से बात करनी है, आप डायरेक्टली बोलोगे नानू, मेरे नानू, ठीक है। अगर आप रेफर कर रहे हो दैट मीन्स आप किसी थर्ड पर्सन से, अ, बात करके वो इंडिकेट कर रहे हो रिलेशन। जैसे आप अपने हस्बैंड को सीधे नहीं बुलाते, आप बोलोगे बंटी के पापा, तो वैसे टाइप ऑफ किन्स को क्या बो-, अ, वैसे kinship यूसेज कौन सी होती है? टर्म्स ऑफ रेफरेंस नाम की। और ये कॉन्सेप्ट आपको दिया था मर्डरॉक ने कि ऐसा होता है इंडिया में, ठीक है। Kins are also classified on the base of degree of kinship to three types. First is primary, जो मैंने आपको एग्जांपल बोली, सेकेंडरी एंड टर्शरी। ऐसे दुबे ने कहा था there are eight such primary kins, fine. ऐसे जो प्राइमरी किन्स हैं टोटल वो आठ हैं। सेकेंड कैटेगरी इंक्लूड सेकेंडरी किन्स, और मर्डरॉक ने कहा था हमारे पास थर्टी थ्री सेकेंडरी किन्स हैं एंड वन फिफ्टी वन हमारे पास टर्शरी किन्स हैं। ये मैंने आपको बताया ये होते क्या हैं। Kinship ग्रुप्स को हम फंक्शनल टर्म्स में भी देखते हैं, they play role, play a role in inheritance, उसमें उनका रोल होता है। अथॉरिटी स्ट्रक्चर में रोल होता है, जैसे आपके ताऊ जी की काफ़ी इंपॉर्टेंस होती है फैमिलीज में, बड़ी बुआ की इंपॉर्टेंस होती है, वो सारी चीज़ सक्सेशन चलती है आगे लीनिएज आपके kinship से। ग्रुप मेंबरशिप, मैरिज वगैरह, आपके फेस्टिवल्स, रिलीजियस सेरेमनीज, हर जगह आपको इनकी जरूरत पड़ती है।
ठीक है, जो comprehensive study of kinship group है on cultural basis, it was done by irawati Karve. उन्होंने इंडिया को डिवाइड किया था फोर जोन्स में। एक आपका नॉर्थ है और आगे आपका नॉर्थ एंड आपके साउथ जोन हो गया, सेंट्रल हो गया एंड आपका नॉर्थ ईस्टर्न जोन हो गया। वो हमें यहाँ पे डिटेल में देखना है आगे। जो kinship in india है, it is instrumental in not only providing identity but also governs various other aspects. जैसे in India there is tremendous variation in kinship patterns across the country, वो आपको देखने को मिलेगी। जैसे आप देखोगे डिफरेंस kinship में, नॉर्थ से साउथ में जाओगे तो काफ़ी डिफरेंट है, ट्राइब्स अगर अलग देखोगे, अलग कास्ट आपको, उन सब चीज़ों में आपको काफ़ी ज़्यादा डिफरेंशिएशन देखने को मिलेगी। Due to variation in caste and religion, there are variations in hierarchies and social relation as well. तो हायरार्की भी डिफरेंट हो जाएगी ऑब्वियसली। जैसे कहीं पे फैमिलीज होती हैं, वहाँ पे क्या होता है, डैड की इंपॉर्टेंस नहीं होती है फादर की, वहाँ पे मामू की ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है। तो वो आपका सोशल रिलेशन चेंज हो गया, हायरार्की भी चेंज हो गई क्योंकि अपर लेवल पे आप मामू को रखते हो। ऐसी फैमिलीज को हम एवेंकुलेट फैमिलीज बोलते हैं, ठीक है। या जहाँ पे बुआ की ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है, ऐसी फैमिली को एमिटेट फैमिलीज बोलते हैं। तो अकॉर्डिंगली आपका स्ट्रक्चर और सोशल पैटर्न, सोशल रिलेशनशिप सारा चेंज होता जाता है। irawati karve जो थी, उन्होंने डिवाइड किया इंडिया को चार कल्चरल kinship जोन्स में। वो जो kinship जोन जोन्स थे वो किसके साथ कोइंसाइड करते थे, डिफरेंट लिंग्विस्टिक फैमिलीज के साथ, that means different language zones के साथ। एंड वो बेस से फैक्टर्स लाइक kinship टर्म्स क्या यूज करते हो, लैंग्वेज, kinship, डिसेंट, इनहेरिटेंस, कहाँ पे कौन सा मैरिज का पैटर्न चलता है, फैमिली कैसी है एंड कल्चरल वैल्यूज, इन सब चीज़ों के बेसिस पे उन्होंने क्या किया था, ब्रॉडली डिवाइड किया था चार जोन्स में। She has taken a historical view भी है क्योंकि पुरानी किन्हीं चीज़ों से भी रिलेट किया है, एवोल्यूशनरी व्यू भी है कि कैसे चेंजेस उसमें आई, एंड कंपेरेटिव अप्रोच भी है क्योंकि एक चीज़ को दूसरी चीज़ से इन्होंने इसमें कंपेयर भी किया है। उन्होंने कहा था जो kinship पैटर्न है फॉलो करती है रफली लिंग्विस्टिक लाइन, जैसे मैंने आपको बोला, जैसे आपकी द्राविडियन फैमिलीज होगी, द्राविडियन लैंग्वेज, उनका अलग एक kinship पैटर्न होता है, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें उन्होंने अपनी थ्योरी में करी थी। Irawati Karve highlighted various other similarities and dissimilarities in marriage and kinship pattern in Hindu social life. वो देखते हैं rules of marriage. North India में हम बोलते हैं नेगेटिव रूल्स ऑफ मैरिज है क्योंकि यूजुअली यहाँ पे ऐसा बोला जाता है किस किस ग्रुप में आप शादी नहीं कर सकते हो, जबकि south is characterised by positive rules. तो यहाँ पे जैसे नॉर्थ में आपके कजन्स मैरिज जो है वो अलाउड नहीं होती है, और साउथ में कजन मैरिज हो, आपके अंकल एंड नीस की मैरिज हो, ऐसी सारी मैरिजेस जो है वो परमिटेड हैं, ठीक है। एंडोगैमी एंड एक्सोगैमी रूल्स, ये हमें पता ही है, मैंने आपको बहुत बारी, अ, पेपर ए में भी हमने डिस्कस किया है। विलेज एक्सोगैमी है, गाँव में शादी नहीं कर सकते, हमारे गाँव की बेटी है। सपिंदा एक्सोगैमी है, कितने जनरेशन पीछे आप शादी नहीं कर सकते हो, तो वो सारे रूल्स यहाँ पे आते हैं। मैट्रीलोकल एंड मैट्रिलिनियल पैटर्न्स की शादी के बाद अगर आप मदर के घर जाके रहता है, जो लड़की की माँ होती है वहाँ उस फैमिली में आप रहते हो जाके, तो मैट्रीलोकल हो गई, इसका ऑपोजिट आपके पेट्रीलोकल। मैट्रिलिनियल हो गया, लीनिएज कहाँ से ट्रेस करते हो अपने मदर साइड से। जैसे Khasi tribals of Meghalaya, matrilineal and matrifocal kinship is popular, कहाँ पे, खासी ट्राइब्स में। मैट्रिलिनियल आप, मैंने आपको बोला लीनिएज ट्रेस करते हैं। मैट्रीफोकल फैमिलीज क्या होती है, इसमें जो मदर की इंपॉर्टेंस है।
इन डिसीजन मेकिंग या लीडर ऑफ द फैमिली वो ज़्यादा होती है as compare to father. Father का मिनिमल रोल होता है, मिनिमल रोल इन अपब्रिंगिंग, ठीक है। जो मेनली फैमिली की डिसीजन मेकिंग होती है वो कौन करती है? मदर करती है। मतलब मैट्री पे फोकस होता है, इनको मैट्री सेंट्रिक भी बोलते हैं। Next one is kinship terminology. अब देखो kinship टर्मिनोलॉजी में भी आपको वेरिएशन देखने को मिलेगी नॉर्थ में एंड साउथ में, ठीक है। नॉर्थ में क्या होता है, जैसे आपके हस्बैंड के साइड के रिलेटिव्स हैं उनके अलग टर्म टर्मिनोलॉजी उनके लिए यूज होती है, एंड जो आपके वाइफ के आपके जो ब्लड रिलेटिव्स हैं उनके लिए अलग होती है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आप अपने हस्बैंड के बड़े भाई को क्या बोलते हो? आप जेठ बोलते हो हस्बैंड के बड़े भाई को, या आप अ, अपनी बड़ी बहन को दीदी बोलते हो। हस्बैंड की बड़ी बहन जो होती है वो आपकी ननंद होती है, नहीं हस्बैंड की बड़ी बहन आपकी न, हाँ, वो आपकी ननंद होती है, ठीक है। तो अलग अलग kinship टर्मिनोलॉजीज है। साउथ में क्या होता है, साउथ में बड़ी बहन को अक्का बोलते हैं, तो मैरिटल साइड से भी वो अक्का बोलेंगे और अपने घर के साइड से भी वो बड़ी बहन को अक्का ही बोलेंगे। हस्बैंड की बड़ी सिस्टर भी अक्का है एंड आपकी बड़ी सिस्टर भी आपके लिए अक्का है। लेकिन नॉर्थ में क्या होता है, हस्बैंड की बड़ी सिस्टर आपकी बड़ी ननंद है, तो kinship टर्मिनोलॉजी भी है वो भी आपको देखने को मिलेगी कि उसमें भी आपको वेरिएंस देखने को मिलेगी साउथ में एंड नॉर्थ में। फिफ्थ वन इज जो प्रेफरेंशियल मैरिज। जो मैरिज अलायंसेस होती है नॉर्थ इंडिया में वो फॉलो करती है हाइपरगैमी। हाइपरगैमी हमने पढ़ा है, इसको अनुलोमा भी बोलते हैं। दिस मीन्स आपका जो हस्बैंड होगा वो हाई कास्ट का होता है एंड जो वाइफ है वो लो कास्ट की होती है, ठीक है। और इसका उल्टा क्या है, हाइपोगैमी। हाइपोगैमी इज प्रतिलोमा। प्रतिलोमा में जो हस्बैंड होता है वो लो कास्ट का होता है एंड जो वाइफ होती है वो हाई कास्ट की होती है, ठीक है। दिस मीन दैट जो ब्राइड गिवर्स होते हैं are traditionally considered inferior to bride takers. कहाँ पे? नॉर्थ में। एंड साउथ में ऐसा नहीं होता है क्योंकि यूजुअली वहाँ पे रिलेशंस में शादी हो जाती है, ठीक है। आप अपने मामू के साथ शादी हो, अंकल एंड नीस की शादी होती है, कजन्स की शादी हो जाती है, तो इस वजह से वहाँ पे इश्यूज नहीं आते। एटलीस्ट ऑन पेपर तो यही है, रियलिटी I know हर जगह की कैसी होती है। Status of women, North India में जो लड़की है वो स्ट्रेंजर्स के घर में जाती है बिल्कुल भी, क्योंकि रिलेटिव मैरिज नहीं है। साउथ में ऐसा नहीं होता है, तो साउथ में बोला जाता है कि लिटिल डिफरेंस है between her family of birth and family of marriage, she is not a stranger in her husband's house. Clan nomenclature, North India में जो क्लैंस हैं, क्लैन नेम्स हैं, they mostly come from the names of rishis और सेजेस। साउथ इंडिया में जो क्लैन नेम्स है, क्लैन इज गोत्र, वो नाम कहाँ से आते हैं यूजुअली? आपके gold, silver, snake trees etcetera, इनके नाम रखे जाते हैं। Central India they come from both. तो जो सेंटर में आपको पैटर्न देखने को मिलेगा वो आपको थोड़ा बहुत नॉर्थ का भी उसमें इन्फ्लुएंस देखने को मिलेगा एंड साउथ में भी। अब हम आगे देखते हैं रीजनल वेरिएशन पैटर्न हमें पढ़ने हैं चार रीजन्स में।
नॉर्थ इंडिया में sorry there is a clear distinction between matrilineal and patrilineal kins. हमें पता है हमारे मदर के साइड के रिलेटिव्स कौन से होते हैं, फादर के साइड के रिलेटिव्स कौन से होते हैं, एंड इस पे काफी मीम्स भी बनते हैं नॉर्थ में। Persons belonging to a given generation and sex are addressed by a particular terminology. हर किसी के लिए अलग टर्म है जो काफी स्पेसिफिक है, नॉन रिपीटेटिव है। भैया दीदी, जो बड़ा भैया होगा उसके लिए अलग नाम, छोटा भैया उसके लिए अलग नाम। अगर सौ कजन्स हैं आपके तो सौ को आप अलग नामों से बुलाओगे, ठीक है। There are unique terms for three generations and terms of one generation are not interchangeable with those of other generations. तो ये चीज़ मुझे एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं, हमारी फैमिलीज में ऐसा ही होता है because we are North Indians. Sapinda rule जो है is extended to five generation, ये भी हमारा हो गया। डेफिनेशन ऑफ इंसेस्ट टैबू जो है वो वाइडर है क्योंकि प्रेफरेंशियल मैरिजेस नहीं है नॉर्थ में, जैसे साउथ में होती हैं कजन्स के बीच में, तो यहाँ पे नॉर्थ में उसको हिंदूज में इंसेस्ट समझा जाता है। ऑल द मुस्लिम्स जो है वहाँ पे जो मैरिज है कुछ कजन्स के बीच में वो परमिट होती है। जनरली अ फोर गोत्र रूल जो है मैरिज के लिए फॉलो होता है, जिसमें four gotras gotras are avoided, that is your mother's gotra, your own gotra, paternal grandmother's gotra and maternal grandmother's gotra. तो ये सारे गोत्र जो है यूजुअली अवॉइड किए जाते हैं। सेंट्रल इंडिया में in certain caste like Kunbis and Kathis cross cousin marriages जो है वो कॉमन है। As language in this region are of Sanskritic origin, जो kinship रिलेशंस है वो कहाँ से आपको देखने को मिलेंगी, नॉर्दर्न इन्फ्लुएंस में, ठीक है। तो ये काफी डीप डीप इनमें एग्जाम्पल और ये लिखी हुई हैं, ये यूजुअली आपके काम आएंगे अगर आप नेट प्रिपेयर कर रहे हो। हाउएवर upsc में अगर आप इतने सारे जो चीजें हैं वो नहीं भी याद रखो, आपको ब्रॉड चीजें याद रखना ज्यादा इंपॉर्टेंट है upsc एग्जाम के लिए, ठीक है। अब मैंने पहले ही कहा irawati karve ने लिंग्विस्टिक पैटर्न्स पे कहा था kinship पैटर्न्स को, तो जैसे यहाँ पे लैंग्वेज है संस्कृतिक ओरिजिन की तो आपको नॉर्थ का इन्फ्लुएंस भी देखने को मिलेगा। मराठास एंड राजपूत से हैं, they do not strictly follow the principle of village exogamy as followed in the north, ठीक। इन जनरल आप बोल सकते हो कोई यूनिफॉर्म पैटर्न नहीं है सेंट्रल जोन में, क्योंकि वो आपको इन्फ्लुएंस वहाँ पे नॉर्थ का भी है देखने को मिलता है, साउथ का भी देखने को मिलता है। तो यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स लिखी हुई हैं, कौन क्या प्रैक्टिस करते थे वो आप यहाँ पे देख सकते हो। साउथ इंडिया में जो पेट्रीलिनियल एंड पेट्रीलोकल सिस्टम्स हैं वो डोमिनेट करते हैं, लेकिन केरल हमने भी देखा मलाबार, मलाबार में ऑफ केरला जहाँ पे कौन से लोग हैं, नायर्स, उनका हमने देखा फैमिली हाउस होल्ड यूनिट, उसको क्या बोलते हैं, थारवद। तो वहां पे कौन सा पैटर्न है आपका, मेट्रीलिनियल वाला। तो पेट्री कौन सा हुआ जो फादर साइड ट्रेस करेगा, पेट्री लोकल हुआ शादी के बाद आप लड़के के फादर के घर जाके रहते हो, ठीक है। लेकिन हमें मैट्रिलिनियल एंड मैट्रिलोकल ट्रेडिशंस भी देखने को मिलते हैं, किनमें, नायर्स में, तियान्स में एंड सम मोपलास में in Malabar region of Kerala.
इनको कलेक्टिवली क्या बोला जाता है? थरवत। थरवत में कौन कौन होता है? हम women, her brother and sisters, her own and her sisters sons and daughters. कोई एफिनल रिलेटिव्स नहीं रहते हैं थरवत में and there are no husband father, husband wife और father children relationship in Tharawad. Village exogamy जो होती है it is not a fixed rule in south and different clans within a village marry each other. तो ये सारा वहाँ पे होता है। Like north caste are divided into exogamous clans in South India as well. ठीक है, आगे देखते हैं। प्रेफरेंशियल मैरिजेस होती हैं, they are followed in south among Hindus also. ठीक है, प्रेफरेंशियल मैरिजेस कौन सी होती हैं आपकी? Marriages with elder sisters daughter, father sister daughter, mother's brothers daughter, ये प्रेफर होती हैं। ठीक है, तो इसीलिए इनको प्रेफर्ड मैरिजेस, प्रेफरेंशियल मैरिजेस भी बोला जाता है। तो इन इन लोगों के साथ आप शादी कर सकते हो साउथ में, नॉर्थ में नहीं। However there is also taboo on marrying. अब किस किस में नहीं कर सकते हो? आपके यंगर सिस्टर की daughter and mother sisters daughter. ठीक है, so cousin can also become a wife. ये कहाँ कहाँ होता है? साउथ में होता है एंड ये कहाँ पे होता है? मुस्लिम्स में होता है। साउथ में हिंदूज में भी होता है, पूरे साउथ में। Unlike north and central India जो लेवरेट है is also tabooed in South India. तो लेवरेट ये सारी चीजें मैंने आपको पेपर ए में पढ़ाई है सिस्टम्स ऑफ kinship में, तभी मैं यहाँ पे थोड़ा जल्दी कर रही हूँ क्योंकि दोबारा रिपीट करने का क्या मतलब बनता है, आपको वो चैप्टर तो पढ़ना ही है जरूरी। तो लेवरेट क्या होता है? देखो दो टर्म्स हैं, लेवरेट एंड सरोरेट। सरोरेट क्या होता है? लेवरेट होता है जब आपका अगर किसी का हस्बैंड जो है वो गुजर गया या कैन not bear a child, तो वो हस्बैंड के आ, इससे कर सकते, या इनफर्टाइल है उसका हस्बैंड तो वो हस्बैंड के ब्रदर से शादी करती है। सरोरेट में क्या होता है, अगर किसी की वाइफ इनफर्टाइल है या डेथ हो गई है तो वो डिसीज्ड वाइफ की सिस्टर से शादी कर सकता है। ठीक है, levirate and sororate, it is a taboo. Levirate marriage कहाँ नहीं होती है? साउदर्न इंडिया में। There is no distinction between family of birth and family of marriage. ठीक है, ये भी साउथ की बात है। जो kinship टर्मिनोलॉजी है ओवरलैप्स इन साउथ इंडिया और डिस्टिंक्शन इतना क्लियर नहीं है जैसे नॉर्थ में है, वही चीज रिपीट हो रही है। अब आप यहाँ पे इसको एग्जाम्पल ये ऐसे करके क्वेश्चन एग्जाम में लिख सकते हो। अगर आपको ये आता है तो आप सीधे इंडिया का मैप बनाओ, तो यहाँ पे नॉर्थ हो गया, ये आपका थोड़ा नॉर्थ ईस्टर्न, ये नॉर्थ ईस्टर्न हो गया, ये नॉर्थ हो गया, यहाँ पे थोड़ा सेंटर का मिक्स्ड हो गया एंड यहाँ पे आपका साउथ हो गया। ठीक है, तो साउथ बेसिकली वही सारे पॉइंट जो हमने डिस्कस किए हैं वही यहाँ पे पॉइंटर फॉर्मेट में लिखे हुए हैं। ऐसे आप अपने नोट्स भी बना सकते हो और अगर एग्जाम में भी आता है तो ये सबसे बेस्ट तरीका है इस आंसर को अटेम्प्ट करने का, रीजनल वेरिएशंस वाला। तो रीजनल वेरिएशंस को आप रीजन वाइज दिखा सकते हो कहाँ पे वेरिएशंस हैं। अब देखते हैं ईस्टर्न इंडिया का थोड़ा kinship पैटर्न। नॉर्थ ईस्ट जो है कल्चरली काफी डाइवर्स एंड काफी एथनिक ग्रुप्स हैं वहाँ पे जितने जिनके अपने kinship रूल्स चलते हैं। ठीक है, क्रॉस कजन मैरिज जो है it is allowed among Ho tribes, लेकिन कुछ प्री कंडीशंस के साथ। Such as such marriages cannot happen as long as father's sister or mother's sister's brother is alive. तो इस कंडीशन के साथ जो है क्रॉस कजन मैरिज अलाउड होती है। पहले हम देखते हैं क्रॉस कजन पैरेलल कजन होता क्या है। ये क्रॉस कजन हो गया।
ये पैरेलल कजन हो गया, ठीक है। क्रॉस कजन होता है अगर आपकी शादी होती है, पहली बात तो कजन के साथ होती है, या फादर साइड हो या मदर साइड हो। अगर आपकी शादी होती है, ये आप मिस्टर एम हो या मिस एम हो, आपकी शादी होती है ऑफस्प्रिंग आपके रिलेटिव। अब वो क्या ऑफस्प्रिंग है, किसका ऑफस्प्रिंग है, किसका बच्चा है, लड़का या लड़की। अगर आपके फादर का जो ऑपोजिट जेंडर का ऑफ ये है सिबलिंग, आपके फादर का सिबलिंग, फादर के ऑपोजिट जेंडर का उनका सिबलिंग कौन हुआ, उनकी बहन। तो अगर आपकी शादी होती है अपने फादर या मदर के ऑपोजिट सिबलिंग के ऑफस्प्रिंग के साथ, वो होती है क्रॉस कजन। दूसरा आपका कौन सा पेरेंट है, आपकी मदर। मदर का ऑफ ये जो है ऑपोजिट सिबलिंग वो कौन है, मदर के जो आपके, अ, मामू होंगे, मदर के भाई। तो अगर आपकी शादी हो, शादी होती है मामू के ऑफस्प्रिंग के साथ, that is cross cousin marriage. अब पैरेलल कजन मैरिज क्या होता है, पैरेलल इसका उल्टा हो गया, यहाँ पे आप हो तो ऑफस्प्रिंग जो होगा वो आपके पेरेंट के सेम जेंडर सिबलिंग का होगा। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे फादर है तो फादर का सेम, अ, सिबलिंग सेम जेंडर का कौन सा हुआ, फादर का ब्रदर। तो अगर आपकी शादी होती है आपके अंकल के, अ, बेटे या बेटी के साथ, दैट इज पैरेलल कजन। और दूसरा ज-, यहाँ से आपके पेरेंट कौन है, मदर, तो मदर की सेम सिबलिंग कौन होती है, आपकी मासी। अगर आपकी शादी होती है मासी के बेटे या बेटी के साथ तो आपका वो पैरेलल कजन मैरिज है, ठीक है। ये चीज आपको याद रखनी है। तो हम, आ, इसमें फॉलो करते हैं, जो साउथ है वो क्या करते हैं, वहां पे सिर्फ क्रॉस कजन मैरिजेस चलती हैं, ठीक है। और जो मुस्लिम्स है वहां पे आपकी क्रॉस कजन मैरिजेस भी होती हैं, पैरेलल कजन मैरिजेस भी होती हैं। अब ट्राइब्स में अगर देखेंगे क्रॉस कजन मैरिज कहाँ पे परमिट होती है, आपकी हो ट्राइब्स में, लेकिन कुछ प्री कंडीशंस के साथ कि मैरिजेस इन इन चीज लोगों के बीच में नहीं होगी। फॉर एग्जाम्पल your, जब तक आपके फादर के सिस्टर या दैट मीन्स बुआ और मामू अगर अलाइव है तब तक की शादियां नहीं होंगी। It makes cross cousin a rare phenomena, क्योंकि आपको उनके मरने का वेट करना है, वो तो कोई करेगा नहीं, तब तक तो शादी हो ही जाएगी। Some tribe like Khasis have matrilineal families, unlike Nairs of Malabar in which the husband जो है वो is only an occasional visitor. Khasis में जो यंग कपल है they live separately and the property and lineage goes through the youngest daughter और mother if no female relatives are there. तो खासीज में क्या होता है, प्रॉपर्टी किसको जाती है, यंगेस्ट डॉटर को या मदर को। तो यंगेस्ट डॉटर की काफी इंपॉर्टेंस होती है ऐसी ट्राइब्स में, ठीक है, खासी ट्राइब्स में ऑफ मेघालय। तो वहां पे यंगेस्ट डॉटर ककदूही बोला जाता है, ककदूही। Position of a man is same as a Hindu bride, ऐसी फैमिलीज में जो आपकी मैट्रीसाइड की फैमिलीज होती है। और आपको ट्राइब्स में डोमेट्री सिस्टम देखने को मिलेगी, इन विच जो, uh, is also prevalent in some tribes, under which वहां पे होता क्या है, यंग मेल एंड फीमेल जो है they are allowed to have a live in relationship and even indulge in pre marital sex and it may और may not lead to marriage, ठीक है। तो उन डोमेट्रीज में ये सब कुछ होता है, आप साथ रहते हो, फिर मर्जी है शादी करो या ना करो। दस जो kinship पैटर्न्स हैं across India they are diverse as India itself, क्योंकि इंडिया खुद इतना डाइवर्स है, मैंने कहा हर आप, अ, कुछ किलोमीटर की डिस्टेंस पे जाओ तो आपको एक एंटायरली डिफरेंट कल्चर देखने को मिलेगा। In North and South, the basic similarity is unilineality of the two kinship system. ठीक है, मतलब यूनि, या तो वो मैट्री होंगे या तो पेट्री होंगे। In both North and South India we find the application of only one principle of descent, either matri और patri. Since a bride in the north is total stranger, उसकी जो प्रॉक्सिमिटी एंड क्लोजनेस होती है to her husband often breed suspicion among the other members of family and she is often blamed for the breakdown of the joint family system. तो नॉर्थ में क्या होता है, जो ये, अ, एफिनल बॉन्ड्स होते हैं, हस्बैंड वाइफ के बॉन्ड्स होते हैं, they are look down upon joint family system में। खासकर वहाँ पे, अ, होती है इंपॉर्टेंस किस, किसको मिलती है, आपके जो फीलियल बॉन्ड्स होते हैं, दैट मीन्स आपके जो आपके पेरेंट्स के साथ बॉन्ड होते हैं और आपके जो सिबलिंग्स के साथ बॉन्ड होते हैं उनको ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है, और आपके जो मैरिटल बॉन्ड्स होते हैं, एफिनल बॉन्ड्स होते हैं, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होते। ठीक है, इन ब्रीफ नॉर्दर्न जोन जो है यूनिवर्सली पेट्रिलिनियल है, दो patrilineal systems are also found among different communities in southern zone. The above pen picture of regional variation is largely applicable to Hindu families only, and आपको रीजनल वेरिएशन जो है वो डिफरेंट, uh, रिलीजन्स में अलग-अलग देखने को मिलेंगी। नॉर्थ ईस्ट में खासी एंड गारो जो है follow the matrilineal inheritance. Gond tribes जो है वो प्रैक्टिस करते हैं यूथ डोमेट्रीज। In certain tribes of central India parent in laws जो है वो मैरिज शादी कर सकते हैं अपने चिल्ड्रन इन लॉज के साथ। तो ऐसा कुछ इतना ज़्यादा डाइवर्सिटी आपको देखने को मिलती है इंडिया में, इसीलिए इंडिया कल्चरली काफ़ी रिच एंड डाइवर्स कंट्री बोला जाता है। तो यहाँ पे हम लेक्चर स्टॉप करते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में हम थोड़ा फैमिली, अ, को डिस्कस करेंगे, फैमिली एंड मैरिज को, और उसके साथ हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। तो आई होप आपको समझ में आ गया हो, काफ़ी रिपीटेशन था इस टॉपिक में, तभी मैंने जल्दी कंप्लीट करने की कोशिश करी। पेपर ए में भी हमने अच्छे से पढ़ा हुआ है। तो अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, आई डोंट नो आपने क्यों नहीं किया अभी तक, तो do subscribe, like and share this video. And till the time I upload this next video, bye bye, take care, have a great day.